नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप पीसीएस, समीक्षा अधिकारी, लोअर पीसीएस या दरोगा भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और संविधान एवं राज्य व्यवस्था विषय की कोचिंग लेने के बारे में सोच रहे हैं तो मेरा आपसे निवेदन है कि आप एक बार हमारा चैनल जरूर विजिट करें। यहाँ पे पूरी संविधान एवं राज्य व्यवस्था वीरेश सर के द्वारा पढ़ा दी गई है, साथ में उसके प्रश्न करा दिए गए हैं और इसके साथ आपको एक पीडीएफ नोट्स भी वहाँ पे लगा दिया गया है। तो आपसे निवेदन है कि यदि आप संविधान एवं राज्य व्यवस्था विस्तृत रूप से पढ़ना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि एक बार पढ़ने के बाद आपके सभी क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, तो आप एक बार हमारे संविधान एवं राज्य व्यवस्था वाले प्लेलिस्ट को जरूर देखें, आपके सभी प्रश्न वहाँ से हल हो जाएंगे। चलिए आज के काम पे आते हैं। दोस्तों, आज आप लोगों ने ज्योग्राफी विषय का टेस्ट दिया, उसके प्रश्नों को हम लोग हल करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि Sundarban delta का निर्माण करने वाली नदियां हैं। ठीक है, Sundarban delta का निर्माण करने वाली नदियां कौन कौन सी हैं? एक है गंगा और दूसरी है ब्रह्मपुत्र। ठीक है, ये दोनों नदियां Sundarban delta का निर्माण करती हैं। ठीक है, लेकिन इसके पहले थोड़ा सा जान लेते हैं कि गंगा के बारे में और ब्रह्मपुत्र के बारे में किस प्रकार ये पूरे डेल्टा का निर्माण करती हैं। दोस्तों, जैसे गंगा पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है, गंगा नदी जब आके पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो ये दो भागों में बट जाती है। ठीक है, एक का नाम हो जाता है हुगली, एक का नाम हो जाता है भागीरथी। ठीक है, एक का नाम हो गया हुगली, ये हो गया आपका हुगली, ये हो गया भागीरथी। ठीक है, हुगली जो है वो आगे चली जाती है, इसी पे आपका फरक्का बांध है, ठीक है, फरक्का ब्रिज है। ठीक है, और उसके बाद क्या है, ये जाके बंगाल के खाड़ी में मिल जाती है। ठीक है, जो इधर से दामोदर नदी आती है ये भी आके हुगली में ही मिल जाती है। ये बातें हो गई हुगली की। अब जो आपकी दूसरी नदी, जो दूसरी इसकी शाखा है जिसका नाम भागीरथी है, ये आगे बढ़ती है और आगे बढ़ने के बाद ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है। जब ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम भागीरथी से हो जाता है पद्मा। ठीक है, तो इसका नाम क्या हो जाता है, पद्मा। पद्मा बांग्लादेश में बहती हुई आगे बढ़ती है तो उधर से जो ब्रह्मपुत्र नदी आ रही होती है, जब वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम हो जाता है जमुना। इधर ये ब्रह्मपुत्र थी, जैसे बांग्लादेश में प्रवेश की तो इसका नाम हो गया जमुना। जमुना और पद्मा जब दोनों मिलते हैं तो ये पद्मा नाम से आगे बढ़ती है। ठीक है, ये पद्मा नाम से आगे बढ़ती है। बाद में यहाँ पे इसके एक नदी आती है बाएं तट से, इसका नाम है मेघना। मेघना नदी मिलने के बाद ये मेघना के नाम से आगे बढ़ती है। ठीक है, और जाके बंगाल के खाड़ी में गिर जाती है। तब यहाँ हुगली से लेके, ठीक है, अब आप देखेंगे हुगली से, हुगली नदी जहाँ पे बंगाल के खाड़ी में मिल रही है, वहाँ से लेके मेघना नदी की मुहाने तक क्या है, पूरा का पूरा Sundarban delta है। ठीक है, यह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा। एक बार और समझ लीजिए, गंगा नदी इधर आई, गंगा नदी जैसे पश्चिम बंगाल में प्रवेश की, इसकी दो शाखाएं बट गई, एक हुगली एक भागीरथी। हुगली नदी दामोदर नदी से मिलती है, ठीक है, और जाके बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। आगे जो भागीरथी है वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है, वहाँ पे इसको पद्मा नाम से जाना जाता है। और फिर पद्मा नदी आगे बढ़ के ब्रह्मपुत्र की नदी से मिलती है, जिसका नाम जमुना पड़ गया है बांग्लादेश में आके, और फिर उसके बाद पद्मा नाम से आगे बढ़ती है। जब इससे मेघना नदी मिलती है तो ये मेघना के नाम से बंगाल की खाड़ी में जाके गिर जाती है, ठीक है। और इस प्रकार मेघना नदी से लेके हुगली नदी तक पूरा का पूरा क्या है, Sundarban delta है। Sundarban delta क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ से सुंदरी के वृक्ष पाए जाते हैं, ठीक है। ये प्रश्न आपका क्लियर हो गया, हो गया होगा, ठीक है। यहाँ से कई प्रश्न पूछे जाते हैं, आप अगर ना समझ में आए तो एक बार और देख लीजिएगा। गंगा नदी उदाहरण है, ठीक है। गंगा नदी किसका उदाहरण है? पूर्ववर्ती अपवाह का, ठीक है, पूर्ववर्ती अपवाह का। देखिए इसको लेके विवाद है, ठीक है। एक बार जब ये प्रश्न पूछा गया था तो पहले आयोग ने पूर्ववर्ती अपवाह आंसर दिया, उसके बाद हटा के अनुवर्ती अपवाह नाम दे दिया, ठीक है। लेकिन घटना चक्र ने पूर्ववर्ती अपवाह इसका सही माना है, ठीक है। लेकिन हम देखते हैं है क्या पूर्ववर्ती अपवाह क्या होता है, ठीक है, इसको एक बार आप समझ लीजिए। जैसे जब हिमालय का उदय नहीं हुआ था, ठीक है, हिमालय बना नहीं था, तो ये नदियाँ आपकी तीन नदियाँ सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र, ठीक, ये तीनों नदियाँ हिमालय पर्वत के बनने के पहले से ही ये बह रही हैं। ये बहती थी, ये चेमा युंगदुंग ग्लेशियर के आसपास से सब निकलती थी, ठीक है। ये यहाँ से निकलने के बाद ये टेथिस सागर में तीनों के तीनों आके गिर जाती थी। लेकिन जब टेथिस सागर ऊपर बढ़ने लगा, ठीक है, हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ, सबसे पहले हिमालय पर्वत की जो बृहत हिमालय है उसकी शाखा का निर्माण वो, वो बनी। तो जब वो बना तो ये क्या किए, तो इन्होंने अपना बहना नहीं रोका, ठीक है। सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदियों ने अपना बहाव नहीं रोका। ये जैसे जैसे हिमालय पर्वत बढ़ता रहा ये उसको काट काट के बहती रही, ठीक है, काट काट के इसको बहती रही। इस प्रकार सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र नदियों ने बृहद हिमालय में आप देखेंगे बड़े बड़े गार्ज बना दिए। सिंधु नदी ने कौन सा गार्ज बनाया? सिंधु नदी द्वारा सिंधु गार्ज बनाया गया और सतलज नदी के द्वारा सिपकीला गार्ज का निर्माण किया गया। सिंधु नदी द्वारा सिंधु गार्ज, ठीक है, और सतलज नदी द्वारा सिपकीला गार्ज और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा कोरबा, ठीक है, दिहांग गार्ज का निर्माण किया गया, ठीक है। इन गार्ज बनाने का मतलब ये हुआ इन्होंने अपना रास्ता बदला नहीं, ये पर्वत को काट के फिर ये बहती रही, ठीक है। इस प्रकार ये तीनों नदियाँ कैसी हो गई, जैसे पूर्व में बहती थी वे अपने रास्ते पर बहती रही, ठीक है। ये हो गया पूर्ववर्ती नदी, ठीक है। अब अनुवर्ती किसे कहते हैं, ठीक है। अनुवर्ती नदी वे हैं जो हिमालय बनने के बाद बही, ठीक है। जैसे जो हमारी गंगा है यह बृहद हिमालय से निकलती है, तो यह क्या है, जब हिमालय बनना शुरू हुआ तो सबसे पहले क्या बने, हिमालय के बीच में जो घाटियां हैं वो बनी, ठीक है। जब हिमालय बनना शुरू हुआ तो हिमालय के बीच में घाटियां बनी, लेकिन जब हिमालय और ऊंचा हो गया, ठीक है, जब हिमालय और ऊंचा हो गया तब मान लो हिमालय इतने ऊंचे ऊंचे हो गए, तब इसमें क्या हुआ, इसकी चोटियों पे बर्फ़ ढकने लगा, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊंचाई पे जाते हैं क्या होता है कि तापमान घटता है, यहाँ बर्फ़ का जमाव हो गया। अब बर्फ़ का जमाव जब हुआ तो यहाँ पे ग्लेशियर भी बने, ठीक है, ग्लेशियर से पानी रिसा और घाटियों से होके क्या हुआ, मैदानी भागों में आने लगा। तो ये क्या हो गया, ये अनुसरण कर रही है ना, गंगा जो निकली ये अपने रास्ते का अनुसरण कर रही है, जो पहले से बना रास्ता था, जो यहाँ इसमें जो खाड़ियाँ बनी थी उन्हीं का अनुसरण करते हुए आगे बढ़ रही है। तो गंगा क्या हो गई, एक अनुवर्ती नदी हो गई। लेकिन गंग बृहद हिमालय के बनने के बाद दो हिमालय बने हैं, मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय। इन्होंने मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय को गंगा यमुना ने काटा है, तो मध्य और शिवालिक हिमालय के लिए ये क्या हो गई, पूर्ववर्ती। लेकिन अगर हम देखें हिमालय के नज़रिए से देखें, बृहद हिमालय के नज़रिए से देखें तो ये अनुवर्ती पूर्व, ये अनुवर्ती ठीक है, अपवाह वाली है। हमारे कहने का मतलब ये हुआ कि जो नदियाँ हिमालय बहने बनने के पहले से बह रही हैं, ठीक है, वे जिस रास्ते पे पहले बह रही थी उसी रास्ते पे आज भी बह रही हैं, चाहे उनको हिमालय को काटना ही पड़ा, तो वे कहलाती हैं पूर्ववर्ती पूर्ववर्ती अपवाह तंत्र वाली नदियाँ। ऐसी नदियाँ जो हिमालय के बनने के बाद बहना शुरू हुई, वे हिमालय के बीच में जो खाड़ियाँ हैं उनके बीच से बह रही हैं, तो ये कहा जाएगा कि उन खाड़ियों का ये अनुसरण कर रही हैं, उन्हें अनुवर्ती नदियाँ कहा जाएगा। इस प्रकार गंगा क्या है, गंगा एक अनुवर्ती अपवाह वाली नदी है, ठीक है, क्योंकि ये ढालों का अनुसरण कर रही है। लेकिन यदि हम गंगा को मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय के सापेक्ष देखें तो इन्होंने भी शिवालिक हिमालय और मध्य हिमालय को काटा है, तो अगर इसकी नज़र से देखें तो गंगा क्या हो जाएगा, पूर्ववर्ती नदी हो जाएगा, ठीक है, इसकी नज़र से गंगा पूर्ववर्ती नदी हो जाएगा। लेकिन अगर बृहद क्षेत्र में देखें तो पूर्ववर्ती नदियाँ केवल तीन हैं, सिंधु, सतलज और ब्रह्मपुत्र, ठीक है। आशा कि ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपका ना क्लियर हो तो एक कमेंट कर दीजिए, इसको फिर से हम समझा देंगे, ठीक है। उस नदी का नाम बताएं जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है, ठीक है, केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है मंदाकिनी नदी, ठीक है, इसके बीच में बहती है आपकी मंदाकिनी नदी। गंगा का जो उद्गम है, गंगा के उद्गम के बारे में अगर हम देखें तो गंगा निकलती है Gangotri glacier से, ठीक है, वहाँ से ये भागीरथी के नाम से निकलती है, ठीक है। Gangotri glacier मान लो यहाँ पे है, यहाँ से भागीरथी नाम के से निकली और भीलांगना नदी आके टिहरी में इससे मिल जाती है, ठीक है। फिर ये आगे बढ़ती है भागीरथी नाम से और देवप्रयाग पहुँचती है। देवप्रयाग ये जब पहुँचती है तो इधर से भी दो नदियाँ विष्णु गंगा और धौली गंगा निकलती हैं, सतोपंथ ग्लेशियर से, ठीक है। सतोपंथ ग्लेशियर से दो नदियां निकलती हैं, एक धौली गंगा और एक विष्णु गंगा। ये दोनों आके विष्णु प्रयाग में मिल जाती हैं। विष्णु प्रयाग से मिलने के बाद इनका नाम हो जाता है अलकनंदा। अलकनंदा आगे बढ़ती है और पिंडार में आके, ये कर्ण प्रयाग में आके पिंडार नदी से मिल जाती है। इधर से आती है पिंडार नदी, कर्ण प्रयाग में ये अलकनंदा और पिंडार नदी मिलती हैं। आगे जब बढ़ती है तो रुद्रप्रयाग में ये मंदाकिनी नदी से मिल जाती है, ठीक है। मंदाकिनी नदी इधर से केदार नदी, केदारनाथ से आती है और मंदाकिनी नदी रुद्रप्रयाग में आके अलकनंदा से मिल जाती है। और फिर ये दोनों आगे आके, मतलब ये अलकनंदा और भागीरथी देवप्रयाग में आपस में मिलते हैं, ठीक है। तो ये गंगा का जो उद्गम है इस प्रकार से है और फिर ये आगे बढ़ती है और ऋषिकेश और हरिद्वार होते हुए मैदानी क्षेत्रों में ये प्रवेश कर जाती है गंगा। तो जो पूछा कि केदार केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य कौन सी नदी बहती है, तो ये मंदाकिनी नदी बहती है। इधर केदारनाथ है, इधर रुद्रप्रयाग, इसके बीच में मंदाकिनी नदी बहती है। हमारा अगला प्रश्न है, बेतवा नदी मिलती है। बेतवा नदी किससे मिलती है? ये यमुना की सहायक नदी है, ठीक है। बेतवा नदी यमुना की सहायक नदी है या प्रायद्वीपीय पठार से निकलती है, ठीक है। और सोन नदी एक ऐसी नदी है, सोन नदी और टोंस नदी जो प्रायद्वीपीय पठार से निकलती हैं और गंगा में सीधे मिल जाती हैं, ठीक है, सीधे गंगा से मिलती हैं, ये ब्रह्मपुत्र से नहीं मिलती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि भारत में यारलुंग जाम्बो नदी को किस नाम से जाना जाता है? भारत में यारलुंग जाम्बो नदी को ब्रह्मपुत्र नदी से के नाम से जाना जाता है, ठीक है। बाकी सिंधु, ब्रह्मपुत्र और सतलज ये तीनों के तीनों नदियाँ क्यों, कौन सी नदियाँ हैं? ये पूर्ववर्ती नदियाँ हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल विभाजक का कार्य करती है, ठीक है। ये नहीं, कौन सी श्रेणी, ये कैमूर पर्वत वाली जो श्रेणी होती है सोन, ठीक है, और यमुना नदी के मध्य जल विभाजक का काम करती है, ठीक है। और अगला प्रश्न हमारा है कि तिब्बत में मानसरोवर झील के पास जिस नदी का स्रोत है वह क्या है? मानसरोवर झील के पास तिब्बत के मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु तीनों नदियां निकलती हैं, ठीक है, तीनों नदियां यहीं से निकलती हैं। ब्रह्मपुत्र जो निकलती है, ठीक है, ये चेमा युंगदुंग ग्लेशियर के से निकलती है, ठीक है। सतलज वो इसी के पास राकस ताल से निकलती है और सिंधु जो है वो मानसरोवर झील से ही निकलती है। तो ये तीनों के तीनों इसी मानसरोवर झील के पास से निकलती हैं, ठीक है। तीनों पूर्ववर्ती नदियां हैं, तीनों जिस रास्ते पर पहले बह रही थी उसी रास्ते पर बहती हैं। उन्होंने हिमालय पर्वत को काटकर बड़े बड़े गार्ज कैनियन बनाए हैं। सिंधु नदी द्वारा सिंधु गार्ज, सतलज नदी द्वारा शिपकिला गार्ज तथा ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा दिहांग गार्ज का निर्माण किया गया है, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है ये दिहांग गार्ज को और कोरबा गार्ज भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी गंगा नदी के बाएं से नहीं मिलती? ठीक है, गोमती, घाघरा, कोसी, सोन। ठीक, गोमती, घाघरा, कोसी, ठीक है, ये सब की सब नदियाँ गंगा नदी में बाएं से मिलती हैं, मतलब ये नेपाल की तरफ से आती हैं और गंगा नदी में आके सीधे मिल जाती हैं। लेकिन जो सोन नदी है ये हमारा प्रायद्वीपीय नदी है, सोन नदी और टोंस नदी जो कि गंगा में आके मिलती है और ये दाएं साइड से आके मिलती है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ कहाँ बहती है? तो तिब्बत, बांग्लादेश, भारत। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी यहाँ बहती है। लेकिन अब क्या है कि तिब्बत, ये जब प्रश्न पूछा गया था उन्नीस सौ नब्बे के आसपास पूछा गया था, लेकिन अब तिब्बत का अस्तित्व ही लगभग नहीं बचा है। तो अगर तिब्बत के या चीन ऑप्शन दे तो आप लगा दें चीन, बांग्लादेश और भारत। ठीक है, अगला प्रश्न है कि उस नदी का नाम बताइए जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के मध्य बहती है। ठीक है, केदारनाथ से रुद्रप्रयाग, ये तो रिपीट हो गया प्रश्न, ये मंदाकिनी नदी है। ठीक है, ये मंदाकिनी नदी है जो केदारनाथ से रुद्रप्रयाग के बीच बहती है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है, ये अलकनंदा। ठीक है, ये आपका अलकनंदा नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर है। ठीक है, यदि आपको ये नहीं याद होता है, ठीक है, कौन सा आ, कौन कहाँ पे कौन सी नदी आके मिलती है, तो तीन नदी जैसे आपका हो जाएगा कर्ण, कर्णप्रयाग में कौन सी मिलती है, रुद्रप्रयाग में और देवप्रयाग में। ठीक है, तो आप ऐसे याद कर लें, कर्ण का पिंड लेकर रुद्रमा के पास देवता भागे। तो कर्ण एक होता आपका, एक आपका है कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग, ठीक है, और मैंने आपको बताया कर्ण का पिंड है ना, तो पिंडार नदी। ठीक है, एक बार आप लिख लीजिए कॉपी में, कर्ण का पिंड मतलब कर्ण प्रयाग में आके पिंडार नदी अलकनंदा से मिल जाती है। ठीक है, अलकनंदा आगे बढ़ती है। हमने कहा कि कर्ण का पिंड लेकर रुद्रमा, रुद्र, दूसरा आएगा आपका रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग में माँ, माँ का मतलब मंदाकिनी। ठीक है, रुद्रप्रयाग में कौन सी नदी मिलती है? मंदाकिनी। देवता भागे मतलब देवता का अर्थ हो जाएगा देवप्रयाग। ठीक है, और भागी मतलब भागीरथी। ठीक है, देवप्रयाग में कौन सी नदी आके मिली? भागीरथी। तो कर्णप्रयाग में अलकनंदा नदी से पिंडार नदी मिली, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा से आपकी मंदाकिनी नदी मिल जाती है, और भागी देव भागे मतलब देवप्रयाग में अलकनंदा से भागीरथी आगे मिलती है। इस प्रकार आप अलकनंदा से अलग अलग स्थानों पर मिलने वाली जो नदियां हैं आप उनको आसानी से याद रख सकते हैं। कर्ण का पिंड लेकर देव, कर्ण का पिंड लेकर रुद्र नहीं, कर्ण का पिंड लेकर रुद्रमा के पास देवता भागे। ठीक है, ऐसे आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? गंगा नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करती है, ठीक है, नहीं, जब पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो ये दो शाखाओं में बढ़ती है, एक का नाम हो जाता है भागीरथी और एक का नाम हो जाता है आपका हुगली। जब भागीरथी आगे बढ़ती है और ये बांग्लादेश में प्रवेश करती है तब इसका नाम हो जाता है पद्मा, ठीक है। जब भागीरथी आगे बढ़ती है बांग्लादेश में प्रवेश करती है तो इसका नाम हो जाता है पद्मा। जब ये ब्रह्मपुत्र से मिलती है, ब्रह्मपुत्र का नाम बांग्लादेश में जमुना हो जाता है, जब ये पद्मा जमुना से मिलती है फिर भी पद्मा के नाम से आगे बढ़ती है और आगे जाके जब ये मेघना से मिलती है पद्मा तो मेघना के नाम से बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। तो बांग्लादेश में प्रवेश करने पर इसका नाम हो जाता है पद्मा, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती। तो ठीक है, जितनी भी नदियां बंगाल के खाड़ी में अपना जल गिराती हैं सबके सब डेल्टा का निर्माण करती हैं, लेकिन जितने भी अरब सागर में गिराती हैं अपना जल वो डेल्टा का निर्माण नहीं करती, वो एस्चुरी का निर्माण करती हैं। तो महानदी, गोदावरी, नर्मदा, कावेरी, ठीक है, महानदी, गोदावरी और कावेरी ये तीनों तीनों बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराते हैं तो ये डेल्टा का निर्माण करते हैं। नर्मदा डेल्टा का निर्माण नहीं करती, ये एस्चुरी बनाती है, ठीक है। इनमें से देखने वाली बात यह है कि गोदावरी जो है दक्षिण भारत की सबसे प्रायद्वीपीय भारत के, दक्षिण भारत की ना, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, ठीक है। इसलिए लंबी होने की वजह से और इसका जल ग्रहण क्षेत्र अधिक होने की वजह से इसे दक्षिणी गंगा, ठीक है, या वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है। लेकिन एक बार प्रश्न पूछा गया है पीसीएस में कि दक्षिण भारत की गंगा कौन है, तो वहाँ पे उत्तर कावेरी था। कावेरी बहुत लंबी नदी नहीं है, लेकिन प्रायद्वीपीय भारत की एक ऐसी नदी ये है कि जिसमें वर्ष भर जल बहता है, ठीक है। इस आधार पे कि वर्ष भर इसमें जल रहता है। दूसरी बात ये उधर की दक्षिण भारत की मतलब केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका की एक पवित्र नदी मानी जाती है, तो इसकी पवित्रता और साल भर इसमें जल रहने की वजह से इसे दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। बाकी दक्षिणी गंगा गोदावरी को एवं बूढ़ी गंगा गोदावरी को कहा जाता है। प्रायद्वीप की, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी अगर पूछी जाएगी तो आपकी गोदावरी हो जाएगी। अगला प्रश्न हमारा है कि अमरकंटक से कौन सी नदी का उद्गम होता है, ठीक है। अमरकंटक से कौन सी नदी निकलती है हमारी? नर्मदा, ठीक है। नर्मदा नदी हमारी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक पठार से। और दामोदर नदी जो हमारी है ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है। दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार से निकलती है और जाके ये हुगली में मिल जाती है। महानदी की अगर बात करें ये छत्तीसगढ़ के रायपुर से निकलती है, ठीक है, ये और ये जाके भी बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। महानदी कहाँ मिल जाती है? बंगाल की खाड़ी में, और निकलती कहाँ है? छत्तीसगढ़ के रायपुर से, ठीक है। और नर्मदा का मैंने बता दिया अमरकंटक पठार से। और अगर हम बात करें ताप्ती की, यह मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से निकलती है और ये जाके सूरत के निकट खंभात की खाड़ी में गिर जाती है, ठीक है। सूरत के निकट ये खंभात की खाड़ी में गिर जाती है। नर्मदा नदी भी खंभात की खाड़ी में ही गिरती है, ठीक है।
अगला प्रश्न हमारा है, नर्मदा घाटी उदाहरण है, ठीक है। नर्मदा घाटी जो है ये भ्रंश घाटी है, ठीक है, ये एक प्रकार की भ्रंश घाटी है। नर्मदा, ताप्ती, ठीक है, ये दोनों भ्रंश में बहती हैं। दामोदर नदी भी ये भ्रंश में बहती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी नदी पश्चिम की ओर बहती है? पश्चिम की ओर बहने का मतलब ऐसी नदी जो अरब सागर में अपना जल गिराती हो। तो गंगा, गोदावरी और यमुना, ये तीनों तीनों के क्या है, अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं। गंगा सीधे गिराती है, गोदावरी भी सीधे गिराती है, लेकिन यमुना जो है वो गंगा के माध्यम से अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है। लेकिन नर्मदा क्या है, खंभात की खाड़ी में अपना जल गिराती है, तो ये पश्चिम की तरफ प्रभावित होती है, ठीक। और पश्चिम की तरफ जल गिराने वाली नदियों में से नर्मदा सबसे लंबी नदी है। कावेरी नदी कौन से राज्य से होकर गुजरती है? कावेरी नदी आपका कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु तीनों राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। कावेरी नदी कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु तीनों राज्यों से होकर गुजरती है। सबसे कम ये रास्ता तय करती है केरल में, ठीक। अगला प्रश्न है, और कावेरी नदी में साल भर जल बहता है, इसलिए इसे वहाँ Dakshin Bharat ki Ganga या इसकी पवित्रता पवित्रता की वजह से भी इसे Dakshin Bharat ki Ganga कहा जाता है। हाल ही में निम्नलिखित नदियों में से किन को जोड़ने का कार्य किया गया? तो हाल ही की नहीं, ये 2016 की बात है। इसमें दो नदियों को जोड़ा गया था, गोदावरी और किफड़ा, इसको जोड़ने की बात की गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, निम्न में से अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? अरब सागर में गिरने वाली वही नदियाँ होंगी जो पश्चिम की तरफ प्रभावित होती है, प्रवाहित हो रही है। तो गोदावरी नदी क्या है, ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक। गोदावरी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ताप्ती नदी क्या है, ये नर्मदा ताप्ती दोनों एक साथ किनारे किनारे बहती हैं और ये कहाँ गिरती हैं, खंभात की खाड़ी में। तो ये हो जाएगी आपकी अरब सागर में गिरने वाली नदी। बाकी किफड़ा और महानदी बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है, दक्षिण भारत की नदियों और इनका उद्गम क्या है, एक बार फिर से आप देख लीजिए। ताप्ती नदी कहाँ से निकलती है, यह बैतूल जिले के, मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से निकलती है, ठीक है। सूरत के निकट खंभात की खाड़ी में अपना जल गिरा देती है। बाकी बची है बात आपकी गोदावरी की। गोदावरी नदी जो है आपका महाराष्ट्र के नासिक जिले से निकलती है, ठीक है। त्र्यंबक नामक एक गांव है, वहीं से निकलती है। त्र्यंबक नामक एक पहाड़ी है, महाराष्ट्र के नासिक जिले के त्र्यंबक नामक एक पहाड़ी से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में अपना जल गिराती है। किफड़ा की अगर बात करें तो यह महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से निकलती है, ठीक है। किफड़ा महाबलेश्वर के समीप से निकलती है, यह भी अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिरा देती है।
ठीक, और महानदी, महानदी के बारे में इससे पहले हमने चर्चा की है, अगर आपको याद है तो आप कमेंट करके बताइएगा, नहीं तो एक बार वीडियो देख लीजिएगा। दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सी अपवाह तंत्र रखती हैं? तो दक्षिण भारत की जो नदियां हैं वो वृक्षानुमा अपवाह तंत्र रखती हैं, क्योंकि इन नदियों में कम से कम दस दस पंद्रह नदियां क्या करती हैं, आके मिलती हैं, तो ये बाकी नदियां शाखाओं का रूप ले लेती हैं, जिससे लगता है कि यह एक प्रकार की वृक्ष है। अगला प्रश्न हमारा है कि सोन, नर्मदा तथा महानदी निकलती है, ये तीनों के तीनों अमर अमरकंटक पठार से निकलती हैं। ठीक है, अमरकंटक पठार मान लो ऐसे है, तो एक चली जाती नर्मदा निकल के इधर, सोन भी निकल जाती है, उसके बाद किनारे से ऐसे महानदी निकलती है। तो ये तीनों के तीनों नदियाँ कहाँ निकलती है? अमरकंटक पठार से निकलती हैं। अगला प्रश्न हमारा है, प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में से कौन सी सबसे लंबी नदी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपकी कौन सी है? गोदावरी। ठीक है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी आपकी है गोदावरी। ठीक है, इसे Budhi Ganga या दक्षिणी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। Dakshin Bharat ki Ganga कावेरी को जाना जाता है। इसमें साल भर जल बहता है। यह तीन स्टेट कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में बहता है। ठीक है, और किफड़ा किफड़ा नदी की अगर हम बात करें तो अभी हमने बताया कि किफड़ा नदी अब महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट पहाड़ से निकलती है। ठीक है, महाबलेश्वर के समीप से निकलती है। अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? ठीक है, फिर वही क्वेश्चन है, तो महानदी, किफड़ा, कावेरी ये क्या है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ब्रह्मपुत्र, गंगा और गोदावरी ये भी क्या करती हैं? बंगाल की खाड़ी में ही गिरती हैं। तो दोनों ए और बी दोनों सही है। हिमाचल प्रदेश से होकर बहने वाली नदियां कौन सी हैं? तो हिमाचल प्रदेश से अगर हम देखें तो ब्यास, चेनाब, ब्यास, रावी, ब्यास, चेनाब, रावी, सतलज और यमुना सबके सब कहाँ से बनती हैं? ये हिमाचल प्रदेश से सबके सब बहती हैं। अगला प्रश्न है, खारी नदी किस अपवाह तंत्र का भाग है? खारी नदी जो है ये चंबल नदी की एक सहायक नदी है, और चंबल नदी क्या करती है? वो आके यमुना नदी में मिल जाती है। यमुना आगे बढ़ के कहाँ मिल जाती है? ये गंगा मिल जाती है, और गंगा आगे चल के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो इस प्रकार ये किसका भाग है? बंगाल की खाड़ी का। ठीक ठीक। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश राज्य में संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना लागू की गई है, ये किस पे लागू की गई है? आपके बेतवा केन, एक मिनट, यह बेतवा नदी पर बनाया गया। ठीक है, राजघाट नदी घाटी परियोजना जो है ये बेतवा नदी पर शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है हमारा, अब आज के प्रश्न सब खत्म हो जाते हैं, और आखिरी में आपको सूचना है कि यदि आप भारतीय अर्थव्यवस्था पढ़ना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था एकदम शुरू से पढ़ाया जा रहा है। चलिए ठीक, इसी के साथ आज विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।